Hello guys, myself Saket Sahu. I again welcome all of you to our ongoing series of capacitance, and in this capacitance we are basically discussing lecture number 13 और इसमें हम connection of a capacitor with a battery के different different cases deal कर रहे हैं, जिसमें हमने दो मेजर केसेस डील कर लिए थे कि कब जैसे एक Capacitor जब कनेक्टेड होता है बैटरी पे, जब वो अनचार्ज होता है तो कैसे हो, क्या फिनोमिना होता है, और जब वो चार्ज होता है और चार्ज में भी वो केस हम डिस्कस कर रहे थे जब उसका potential Capacitor का कम होता है बैटरी से। उसमें भी दो इंपॉर्टेंट हमने पार्ट्स डिस्कस किए थे, जब प्लस प्लेट बैटरी की प्लस प्लेट से कनेक्टेड और जब, अ, Capacitor की माइनस प्लेट बैटरी की प्लस प्लेट से कनेक्टेड हो। अब हम जो डिस्कस करने वाले हैं बेटा, उस पार्ट में हम केस टू डिस्कस करने वाले लेक्चर नंबर थर्टीन में। वो केस टू है potential ऑफ Capacitor जब ज़्यादा होगा बैटरी के potential से, मतलब Capacitor का potential पहले से ज़्यादा है। तो एग्जाम्पल के रूप, रूप में हम देख लेते हैं। अगर सपोज करो आपको एक डायग्राम दिया हुआ है जिसके अंदर एक Capacitor लिया हुआ है और इस Capacitor, ये Capacitor पहले से चार्ज्ड है जो हम समझते हैं, और इस चार्ज Capacitor में पहले से इधर पर कुछ चार्ज है और इधर पर कुछ चार्ज है। तो यहाँ पर ऑलरेडी प्लस ट्वेंटी माइक्रोकूलम दिया हुआ है, मैं माइनस ट्वेंटी। मैं आपको वही एग्जाम्पल करा रहा हूँ जो एग्जाम्पल आपको मैंने होमवर्क के लिए दिया था। तो प्लस ट्वेंटी माइक्रोकूलम पहले से ही चार्ज है और माइनस ट्वेंटी माइक्रोकूलम चार्ज है, और capacitance इस चीज़ का वन माइक्रो फैरेड है। अब ठीक है, और इसके साथ में एक बैटरी भी है, एक पार्ट ये है और एक बैटरी अवेलेबल है, और ये बैटरी का potential कितना है, वो है पाँच वोल्ट की बैटरी है। गाइस समझ में आ रहा है आपको? अब हम इन दोनों को कनेक्ट करेंगे। तो जैसे ही हम इन दोनों को बेसिकली कनेक्ट करते हैं तो ये Capacitor, ये Capacitor, जैसे ही हम इस चीज़ को कनेक्ट करेंगे तो देखते हैं क्या होता है। हम बहुत इंटेलिजेंट लोग हैं, हमें पता है सब कि हमें कैसे डील करना है, क्योंकि हम बहुत सारे केसेस देख चुके हैं। अब बेटा डायरेक्टली मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर फाइनल केस बना रहा हूँ। देखिए फाइनल केस में क्या होगा, क्योंकि जैसे देखिए माइनस इधर है प्लस ये, अब ये क्या है, प्लस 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 या माइनस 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 माइनस। तो देखो बेटा यहाँ पर आ, पहले कितना चार्ज था, यहाँ पर प्लस ट्वेंटी माइक्रोकूलम, सॉरी मैं इसको फाइनल हटा देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, हम बाद में कर लेंगे। Plus twenty minus minus twenty microcoulomb, इस तरह से हम लिख लेते हैं। तो आप अभी बहुत अंडरस्टैंडिंग वाली बात है, देखो आप खुद सोचो, जैसे ही इस Capacitor के पास प्लस ट्वेंटी माइक्रोकूलम चार्ज है, माइनस ट्वेंटी माइक्रोकूलम चार्ज है, तो क्या इसका एक potential भी होगा? तय बात है। कैसे potential होगा? मुझे पता है कि भाई इसका capacitance कितना है, वन माइक्रोफैरेड है, तो Q बराबर सी वी से हम इसका potential निकाल सकते हैं ना। Q बराबर C इंटू वी, Q की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी माइक्रोकूलम, capacitance one microfarad, voltage, तो वोल्टेज कितना आ गया इसका 20 वोल्ट। बेटा एक इंपॉर्टेंट बात आप समझो, वो जो potential आया है इस Capacitor का वो आया है 20 volt. This is potential of capacitor, है ना। थोड़ा सा छोटा हो गया, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा लिख देता हूँ। Potential ऑफ जो Capacitor हमारा कितना लग, आ गया है अभी, potential of capacitor is basically 20 volt. ये हमारा potential of capacitor है। और battery का potential कितना है, potential ऑफ battery वो तो हमारा 5 वोल्ट है, ठीक है। क्या इस पर्टिकुलर केस में आप देख रहे हो कि जो Capacitor का वोल्टेज है, Capacitor के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो ज़्यादा बड़ा है किससे, battery के अक्रॉस वोल्टेज से, इजंट it? क्या ये ये गिवन है? ठीक है, तो यही सीरीज आपको दी हुई है, ये कॉन्सेप्ट आपको दिया हुआ है कि Capacitor हम जो यूज कर रहे हैं उसका potential काफ़ी बड़ा है, है ना, 4 गुना बड़ा है battery के potential से, तो क्या होने वाला है। तो इस चीज़ को समझने के लिए हमने एक बेसिक डायग्राम बनाया है और इस बेसिक डायग्राम में हमें पता है ये प्लस ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी है। आपको जो गिवन डायग्राम है इस पे 5 वोल्ट potential है, ठीक है। देखते हैं अब क्या होने वाला है इस टाइप के क्वेश्चन में। तो बेटा जो कुछ भी होगा इसका फंडामेंटल हमेशा सेम रहेगा, ऑलवेज रिमेंबर, फंडामेंटल अप्रोच कभी नहीं बदलेगी। मैं आपको बता दूं क्या फंडामेंटल अप्रोच है। देखो क्या होने वाला है कि ये जो Capacitor है भूल जाओ अभी क्या है। अभी हम बोलेंगे कि देखो इसका 5 वोल्ट है, इसका 20 वोल्ट है, potential 20 वोल्ट है। तो अगेन इनमें बहस छिड़ेगी कि यार क्या करा जाए। करा ये जाएगा, battery बोलेगी भाई मैं तो आइडियल हूँ, मैं कभी बदलने वाली नहीं हूँ। तो Capacitor बोलेगा ठीक है भैया तुम नहीं बदलोगी तो मैं ही बदल जाता हूँ। पर किस तरीके से बदलेगा, Capacitor बोलेगा, battery बोलेगी मैं तुम्हें तब तक बदलूंगी जब तक तुम्हारे अक्रॉस भी potential कितना नहीं हो जाए, 5 वोल्ट नहीं हो जाए, और मेरे टर्मिनल्स के अनुसार 5 वोल्ट होना चाहिए, मतलब इसका प्लस इधर प्लस माइनस माइनस इधर कनेक्टेड होना चाहिए। तो battery जिद पे अड़ी रहेगी, तो क्या होगा, Capacitor बदलाव लाना चालू करेगा। तो हम पहले फाइनल स्टेट देख लेते हैं, फिर एनालिसिस कर लेंगे। तो हमें ये बात पता है कि फाइनली क्या होने वाला है। फाइनली केस में मुझे ये बात बहुत अच्छे से पता है कि potential ऑफ जो Capacitor है वो बराबर हो जाएगा potential ऑफ battery के, और battery का potential बदलने वाला नहीं है। तो फाइनल देख लेते हैं, फाइनल स्टेट में ये Capacitor है और अगर ये battery से लग गया तो देखो ये स्विच क्या हो गया, क्लोज हो गया, ये माइनस है ये प्लस है, तो potential ऑफ battery हमारा कितना था, 5 वोल्ट था, तो Capacitor के अक्रॉस भी 5 वोल्ट हो जाएगा। तो एग्जाम्पल अगर ये जीरो है तो ये भी जीरो रहेगा, ठीक है, और ये अगर 5 वोल्ट है प्लस, क्योंकि प्लस प्लेट इधर है तो प्लस 5 इधर रहेगा और ये जीरो रहेगा। तो बेटा ये बात तय है, अगर battery इसके साथ डीलिंग करेगी तो battery इस वाली प्लेट को तो 100% क्या कर देगी, प्लस कर देगी, और इस वाली प्लेट को 100% माइनस कर देगी। बात आपको समझ में आ रही है? ये करने के बाद इस Capacitor क्या करो, ये वोल्टेज कितना डेवलप कर देगी, 5 वोल्ट डेवलप कर देगी। अब जाके Capacitor बैटरी को शांति मिलेगी कि हाँ मेरा जो potential है बैटरी का वो Capacitor के अक्रॉस भी हो गया है। बैटरी को कोई मतलब नहीं है कि उस पर कितना चार्ज हो, बैटरी को सिर्फ इस बात से मतलब होता है कि उस पर कितना potential हो। तो बैटरी अपना potential बराबर करेगी। अब जब potential बराबर हो जाएगा फिर Capacitor चेक करेगा कि मेरे ऊपर कितना चार्ज आ गया है। तो Q final देखेंगे, this is Q final basically, मैं इधर लिख नहीं रहा हूँ, थोड़ा हौच-पौच हो गया है। तो अब अपन देखते हैं Q final. तो Q final जो आया है Capacitor पे वो कितना आया है, वो आ जाएगा C into V final of Capacitor, ठीक है। तो वो तो मेरा बैटरी के बराबर है। तो Q final C कितना है, C है आपका 1 माइक्रोफैरेड, potential है आपका 5 वोल्ट, ये कितना आ जाएगा आपका, this will be 5 microcoulombs. This is Q final, जो Capacitor पे चार्ज आ जाएगा 5 माइक्रोकूलम का चार्ज आ जाएगा। तो देखो 5 माइक्रोकूलम आ जाएगा तो मतलब इधर 5 माइक्रोकूलम इकट्ठा होगा और इधर माइनस पाँच माइक्रोकूलम इकट्ठा होगा। क्या बोलते हो, समझ में आ रहा है? तो एक साइड प्लस पाँच माइक्रोकूलम, एक साइड माइनस पाँच माइक्रोकूलम। बात आपको समझ में आई? अब आएगा एनालिसिस का मजा। देखो आप खुद सोचो, ये मैंने फाइनल स्टेट बना दी है। फाइनल स्टेट में भाई बैटरी का जो potential है वो Capacitor का potential है, पर Capacitor पे जो चार्ज आ गया है वो 5 माइक्रोकूलम प्लस इधर आया है, माइनस इधर आया है। और पहले चार्ज कितना था, पहले इधर पर इनिशियली मैं यहाँ पर लिख देता हूं कि this is initially, this is initial, ठीक है, इनिशियल ये स्टेट थी, ठीक है। तो इनिशियली इधर 20 था, इधर माइनस ट्वेंटी था, है ना। तो अब क्या होगा, आप खुद ध्यान से देखो बेटा, क्या यहाँ पर प्लस ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी था और यहाँ पर प्लस फाइव माइनस फाइव है। तो आप खुद सोचो Capacitor में चार्ज चेंज हुआ ना, तो हुआ क्या, Capacitor में बेसिकली जो चार्ज था वो कम हुआ ज्यादा हुआ, कम हुआ ना। तो हम डिस्कशन किसी भी एक प्लेट से करते हैं, हम प्लस प्लेट को हमेशा मेजोर मानते हैं, बाकी माइनस पे ऑटोमेटिकली इंडक्शन हो जाएगा। तो अब देखो, अब हम इसका एनालिसिस करने वाले हैं। तो एनालिसिस में हमने देखा कि यार अगर मैं Capacitor का डिस्कशन करूं तो इस Capacitor पे, Capacitor पे अगर अपन डिस्कशन करें तो इनिशियली इस जगह यहाँ पर प्लेट पे चार्ज था प्लस ट्वेंटी माइक्रोकूलम और फाइनली जो चार्ज था वो अगेन इधर प्लस ही है क्योंकि बैटरी अभी उधर ही प्लस में लगी है, और इधर चार्ज हो गया प्लस फाइव माइक्रोकूलम। मतलब ये बात तय है, अगर ये इनिशियल है, if this is initial and this is final, तो ये होने के लिए ये बात तय है कि यहाँ से कितना चार्ज निकला होगा, 15 माइक्रोकूलम निकल गया होगा ना, तभी तो, तो यहाँ से 15 माइक्रोकूलम शिफ्ट हुआ होगा, 15 माइक्रोकूलम निकला होगा, तब ना जाके इधर 5 माइक्रोकूलम बचा होगा।
बात आपको समझ में आई? मतलब ये बात तो तय हो गई है Capacitor इस बार चार्ज लेगा नहीं, Capacitor क्या करेगा, बैटरी को चार्ज देगा। होगा क्या कि Capacitor और बैटरी में जब डिस्कशन होगा कि potential बराबर करना है, तो Capacitor अब बोलेगा भाई साहब मैं potential तब बराबर कर सकता हूँ जब तुम्हें मेरा चार्ज कुछ लेना पड़ेगा, और वो चार्ज होगा 15 माइक्रोकूलम चार्ज, तब जाके मैं अपने ऊपर 5 माइक्रोकूलम चार्ज बना पाऊंगा और मेरा potential तुम्हारे बराबर हो पाएगा। तो जब वो 15 माइक्रोकूलम चार्ज देगा तो ये सोचना नहीं है कि बैटरी क्या करेगी उस चार्ज का, बैटरी अपने अंदर ले लेगी, पर बैटरी का potential चेंज होने वाला नहीं है, क्योंकि बैटरी हमारी आइडियल बैटरी है। तो ऑलवेज रिमेंबर, बैटरी चार्ज कितना भी ले सकती है पर उसका potential चेंज होने वाला नहीं है, सिमिलर टू अर्थ। अब देखते हैं, तो फाइनल इनिशियल ये है और फाइनल ये है, मतलब ये बात तय हो गई है। अब हम इसको बहुत इजीली लिख सकते हैं कि चार्ज ट्रांसफर्ड किसने किया, चार्ज ट्रांसफर्ड इस समय बैटरी ने नहीं किया है, चार्ज ट्रांसफर बैटरी पे हुआ है। कैसे? चार्ज ट्रांसफर्ड बाय Capacitor. देखो Capacitor ने कितना चार्ज, मैं Capacitor को शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं, it is equal to plus of 15 microcoulomb charge का ट्रांसफर हुआ है। और ये ट्रांसफर देखो हुआ क्या, जैसे ही देखो 15 माइक्रो, अब देखो जैसे अपन एक प्लस प्लेट पे समझेंगे माइनस प्लेट पे अपने आप समझ में आ जाएगा। देखो इधर प्लस ट्वेंटी था तो इसकी माइनस प्लेट पे माइनस ट्वेंटी था, है ना, ये माइनस ट्वेंटी का है, ये माइनस ट्वेंटी है, ओह ये अगर यहां से प्लस निकालूंगा 15 तो यहां कितना बचेगा, यहां प्लस पांच बचेगा, ठीक है, तो इधर माइनस पांच बचना चाहिए, है ना। तो 15 इधर प्लस निकाला तो प्लस पंद्रह गया किधर होगा, इधर ही गया होगा ना। जब प्लस पंद्रह निकला तो यहां पर गया होगा बैटरी के थ्रू ट्रांसफर हो गए। तो जब माइनस ट्वेंटी में प्लस पंद्रह ऐड करोगे तो माइनस पांच बचेगा, तो ऑटोमेटिकली इंडक्शन से माइनस पांच बच जाएगा। तो चार्ज ट्रांसफर बाय बैटरी, है ना, तो ये Capacitor, तो Capacitor ने इतना चार्ज ट्रांसफर करा। बात मतलब ये बात तय होगी Capacitor की इस बार charging नहीं हो रही है, बल्कि क्या हो रही है, discharging. तो मैं यहां पर इस बात को लिख देता हूं कि Capacitor क्या हो रहा है, automatically capacitor basically discharging of capacitor हो रहा है, ऑफ Capacitor. क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? ठीक है, अब देखते हैं, अब मैं बात करता हूं वर्क डन बाय बैटरी, है ना, तो समझना है ना। तो देखो वर्क डन बैटरी के अगर मैं केस में बात करूं तो मैं अभी बैटरी के केस में अगर अपन बात करते हैं तो ध्यान से देखें, एक्चुअली में इस बैट, बैटरी नीचे लगी हुई है, ये है बैटरी और ऊपर Capacitor लगा हुआ है। कनेक्ट होने के बाद फाइनल स्टेट आ चुकी है, ये आ गया फाइनल, इधर माइनस इधर प्लस, तो इधर पर अब ये स्टोर जो हो जाएगा, ये कितना चार्ज आ गया है यहाँ पर, plus five minus five microcoulomb इधर आ गया है और इधर प्लस फाइव माइक्रोकूलम आ गया है। तो बेसिकली जब यहां पर चार्ज गया, ये चार्ज आया, ये चार्ज ट्रांसफर हुआ ना, ये चार्ज तो क्यू टी बेटा क्यू टी जो चार्ज ट्रांसफर हुआ तो इसके अक्रॉस हुआ होगा ना। देखो आप यहाँ पर क्यू टी की वैल्यू कितनी है, 15 माइक्रोकूलम है, है ना। तो यहाँ से जो क्यू टी बराबर 15 माइक्रोकूलम चार्ज ट्रांसफर हुआ, 15 इस प्लेट से हुआ और इस प्लेट से जाके इस प्लेट पे स्टोर हो गया। और पहले यहाँ पर कितना था, प्लस ट्वेंटी था, तो 15 कम हुआ तो 5 बचा, और 15 जाके यहाँ स्टोर हो गया तो माइनस ट्वेंटी में प्लस पंद्रह होगा तो माइनस पाँच ऑटोमेटिकली बचेगा ना। तो अब देखो माइनस इधर प्लस इधर। अब आप बैटरी का सोचो, इस बैटरी पे ये बैटरी जो है, बैटरी ऐसे है, है ना, तो बैटरी में प्लस पार्ट यह है, है ना, ये माइनस पार्ट है, है ना। तो बैटरी की इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसी है। तो आप बताओ क्या ये इलेक्ट्रिक फील्ड में जब कोई प्लस चार्ज आएगा 15 माइक्रोकूलम का, यहां से जब प्लस 15 माइक्रोकूलम जाएगा तो ये 15 माइक्रोकूलम पे कोई अपोजिट फोर्स लगाएगी क्या? बिल्कुल फोर्स नहीं लगाएगी। बात आपको समझ में आ रही है? बल्कि फोर्स क्या होगा, देखो आपको समझना पड़ेगा, यहां पर वर्क डन होगा बैटरी पे, बैटरी पे काम होगा, है ना, बात समझ में आ रही है। तो देखो जो बैटरी का अगर अपन वर्क लेंगे, work done on the battery, है ना, तो वो क्या होगा देखते समझते हैं। तो वर्क डन, I hope आपको समझ में आ रहा होगा, जब बैटरी में माइनस से प्लस होता तो बैटरी खुद काम करती है, तो वर्क डन बाय बैटरी, और बैटरी के अपोजिट में काम हो रहा है तो बैटरी पे हम काम कर रहे हैं, ठीक है। तो वर्क डन बाय बैटरी इसमें नेगेटिव होगा, बात समझ में आ रही है। तो वर्क डन बाय बैटरी, ये चीज, या इसको ऐसे लिखो, आ, इसको ज्यादा समझ से ऐसे लिखेंगे अपन, here work is done, work is done on the battery, ठीक है। यहां पर वर्क बैटरी पे हुआ है, बैटरी पे काम हुआ है, which means, इसका मतलब है, which means कि automatically work done by, work done by battery जो है वो नेगेटिव हो जाएगा, इज नेगेटिव, ठीक है। तो वर्क बैटरी पे काम हुआ है, तो बैटरी पे जब काम हुआ है तो वर्क डन बाय बैटरी क्या हो गया, नेगेटिव, और वर्क डन ऑन बैटरी क्या हो गया, पॉजिटिव। तो इसको तो निकाल सकते हैं अपन बहुत इजीली। तो देखो work done on battery, this is on battery, तो वो होगा सर जितना चार्ज ट्रांसफर हुआ, है ना, जितना चार्ज ट्रांसफर हुआ multiplied by potential of battery, बहुत ईजी बात है। तो कितना होगा, डेल्टा क्यू ट्रांसफर कितना है, 15 माइक्रोकूलम प्लस में, और ये डॉट potential ऑफ बैटरी कितना है, 5 वोल्ट, तो ये आ जाएगा आपका कितना हो जाएगा, फाइव फाइव या सेवेंटी फाइव माइक्रो जूल्स काम हुआ बैटरी पे। और यहीं पर मैं बोल सकता हूँ work done by battery, battery ने कितना काम किया, बैटरी ने काम किया minus of fifteen micro, sorry Minus of 75 microjoules. दोनों चीज़ें बेटा बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं क्वेश्चंस में, दोनों चीज़ें बहुत अच्छी तरह से क्लियर हुई है। यहाँ पर वर्क डन बैटरी पे हुआ है वो हुआ 75 जूल्स, और वर्क डन बाय बैटरी हुआ है वो है माइनस सेवेंटी फाइव जूल्स। बात आपको समझ में, इसको मैं दूसरे तरीके से अगर आप समझाऊं, मैं कॉम्प्लिकेसी में जाना नहीं चाह रहा हूं। देखो वर्क डन हमेशा डिफाइन होता है एक्सटर्नल फोर्स। ये बैटरी है, ये प्लस प्लेट है, माइनस प्लेट है, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, प्लस चार्ज आया, प्लस चार्ज अपने आप जाएगा, तो मुझे फोर्स कहाँ लगाना पड़ेगा, उसको अपोजिट करने के लिए मुझे इधर फोर्स लगाना पड़ेगा। अगर आपको ध्यान हो कंजर्वेटिव फील्ड में एक्सटर्नल फोर्स का ही वर्क निकालते हैं, तो मुझे फोर्स इधर लगाना पड़ेगा, तो मैं उसकी एनर्जी को एक्सट्रैक्ट कर रहा हूँ, मैं उस पर अपोजिट वर्क कर रहा हूँ, तो वो वर्क नेगेटिव होगा ऑटोमेटिकली। इसलिए ये चीज़ work done by battery automatically क्या हो रहा है, नेगेटिव आ रहा है। बात आपको समझ में आ रही है? तो work done on battery is positive and work done by battery is minus seventy five joules. अब देखते हैं, अब बात किसकी आती है, हीट एनर्जी की बात आती है, तो आपको समझना पड़ेगा ना। तो देखो सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि Capacitor की पहले एनर्जी कितनी थी, ठीक है। तो अपन समझते हैं, तो एनर्जी ऑफ Capacitor पहले तो आपको शायद ये खुद ही डील करना चाहिए। एनर्जी ऑफ Capacitor की अगर अपन बेटा अच्छे से डिस्कशन करें तो हमें क्या समझ में आ जाएगा, मुझे ये समझ में आएगा कि साहब इनिशियली एनर्जी ऑफ Capacitor कितनी थी, Q square by two C, Q initial square by two C, और क्यू इनिशियल पहले कितना था, 20 माइक्रोकूलम था, तो 20 into twenty divide by two into one, तो ये कितना आ जाएगा, टू टेन सा, मतलब 200 माइक्रोजूल्स की एनर्जी इसके पास अवेलेबल थी। क्या आपको बात समझ में आई है? अब जब फाइनल स्थिति आ गई तो फाइनल स्थिति में यू फाइनल कितना हो गया, Q final square by two C. तो क्यू फाइनल कितना है, फाइनल चार्ज तो हमारा 5 माइक्रोकूलम है, तो पाँच इंटू पाँच अपॉन टू इंटू वन, तो पच्चीस बटे दो, तो साढ़े बारह माइक्रोकूलम है, ठीक है, माइक्रो जूल सॉरी। आप खुद सोचो, फाइनल एनर्जी उसके पास Capacitor के पास साढ़े बारह माइक्रो जूल्स है, इनिशियल एनर्जी 200 जूल्स थी, तो क्या एनर्जी कम हुई है Capacitor की? डेफिनेट सी बात है कम हुई है, है ना। तो बैट जो Capacitor की जो एनर्जी है वो बेसिकली कम हुई है, ठीक है। कम होके कहाँ गई है, बैटरी पे काम करा है उसने, पर बैटरी पे काम हुआ कितना है, वो तो 75 जूल्स काम हुआ है। बात समझ में आ रही है? आप समझो बैटरी पे उसने खर्च कितनी करी Capacitor ने एनर्जी, Capacitor ने बैटरी पे एनर्जी खर्च करी 75 जूल्स। अब वो माइनस प्लस अंडरस्टैंडिंग के लिए, पर Capacitor ने खर्च कितनी करी, 75 जूल्स, है ना। पर Capacitor ने निकाली कितनी, यहां से 200 में से 12.5 माइक्रो जूल्स निकाली ना। बात आपको समझ में आई? तो डेल्टा यू एक्सेस कितना हुआ, डेल्टा यू एक्सेस है ना, या जिस which is equal to delta U transferred to battery, transferred है ना, वो कितना है, वो आया है 200 माइनस साढ़े बारह माइक्रोजूल्स। तो कितना होगा 200 माइनस साढ़े बारह माइक्रोजूल्स? तो 200 में से 10 गए 190, 2 गए तो 188 और 187.5 माइक्रोजूल्स, ठीक है, 187.5 माइक्रोजूल्स मतलब Capacitor ने एक्चुअली एनर्जी कितनी निकाली, एक सौ सत्तासी पॉइंट पाँच, one eighty seven point five microjoules energy निकाली, जिसमें से वो एक्चुअली में battery पे कितना काम कर पाया, सिर्फ 75 जूल्स। battery को, battery ने कितनी यूटिलाइज करी, सिर्फ 75 जूल्स यूटिलाइज करी चार्ज को इधर ले जाने के लिए, पर Capacitor ने रिलीज कितनी करी थी, ये तो इतनी करी थी, डेल्टा यू एक्सेस 187 पॉइंट, या इसको ऐसे लिखो डेल्टा यू, देखो इसको ऐसे लिखो delta U released by battery, चे energy released, this is much important, released by capacitor, है ना। Capacitor ने कितनी एनर्जी रिलीज करी, वो करी बेसिकली 200 माइनस साढ़े बारह which is equal to 187.5 microjoules, इतनी एनर्जी रिलीज कर डाली Capacitor ने, है ना। और मुझे पता है एनर्जी इसमें से यूटिलाइज कितनी हुई, तो हम बोल सकते हैं delta U utilised by battery, utilised by battery, battery ने कितनी यूटिलाइज करी इसमें से, तो battery ने जो यूटिलाइज करी it is 75 joules microjoules. तो रिमेनिंग कहाँ गई, दिया उसने इतना, आई इस पे इतनी, मतलब battery ने यूज इतना, तो रिमेनिंग हीट में गई होगी ना। तो अब हम बोल सकते हैं कि हीट जो डिसिपेट हुई इस सिस्टम में, heat dissipated during the process, वो होगी basically it is equal to 187.5 minus 75, जो कितना हो जाएगा, it will be equal to one one two point five microjoules. This is the heat dissipated during the process. This is very very important बेटा, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आपको बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए। तो अब हमने बहुत अच्छे से डिस्कशन कर लिया है कि Capacitor का जब potential ज़्यादा होता है तो बेसिकली क्या होता है, Capacitor काम करता है, Capacitor एनर्जी सप्लाई करता है। तो Capacitor इस समय एक battery की तरह काम कर रहा है ना, क्योंकि चार्ज दे रहा है, ठीक है, और चार्ज किसको दे रहा है, battery को दे रहा है। तो यहाँ पर हीट ये होगी और Capacitor की एनर्जी कम होगी, Capacitor चार्ज देगा battery को। कंफ्यूज नहीं होना है, battery आइडियल है, कितना भी चार्ज ले सकती है। तो ये केस आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आपको एक होमवर्क लिख लीजिए आप कि आप इसी केस में जो है, अगर सपोज करिए केस में मैं आपको होमवर्क अगर, अ, लिख देता हूँ यहाँ पर, आप खुद समझ लीजिए कि अगर मैं बै-, battery को अपोजिट कनेक्ट करूँ, ठीक है, माइनस ट्वेंटी इधर कनेक्ट कर दूं, प्लस ट्वेंटी इधर कनेक्ट कर दूं, तब क्या होगा। तो जो होमवर्क है आपको यहाँ पर अच्छे से करना है। यही battery है, प्लेट्स अपोजिट है, माइनस ट्वेंटी इधर प्लस ट्वेंटी इधर, तब आपको करके देखना है। ये चारों केसेस बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूर ज़रूर प्रैक्टिस आप अपने हिसाब से करिए और ज़रूर मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको, अ, क्या डाउट्स आ रहे हैं ताकि मैं उसको ले पाऊँ। Thank you so much.